हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए सूजी और रवा से बनने वाली मिठाई, जो कि बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इसको केवल तीन चीज़ों से हम बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इधर मैंने पैन लिया है सबसे पहले और गैस पे रख दिया। इस पर डाला दो चम्मच देसी घी और घी को थोड़ा सा गर्म होने देते हैं। उसके बाद लेते हैं हम एक कटोरी रवा। तो इसको हम भून लेते हैं। तो इसको मीडियम आंच पे हम भूनेंगे, तो बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, मुश्किल दो मिनट इसको हम भूनेंगे। तो इसका कलर नहीं चेंज होना चाहिए फ्रेंड, इस तरह से हम भूनेंगे, केवल कच्चापन थोड़ा सा निकल जाएगा। और दूध ये रवा हमारा थोड़ा सा भुन गया है। तो चलिए अब इसमें हम दूध मिलाएंगे। तो आप इसको पानी से भी बना सकते हो, लेकिन हम यहाँ पे दूध से बनाएंगे तो इसका टेस्ट थोड़ा सा अच्छा आता है। तो दो गिलास मैंने लगभग ये चार सौ ग्राम मैंने दूध लिया है। तो इससे अच्छे से अब मिला के जैसे हम लोग हलवा बनाते हैं उसी तरह से इसको बना लेंगे। तो अब इसको मिला लेते हैं अच्छे से, और जितना हलवा जिस तरह से बनाते हैं उसी तरह से इसको हम कर लेंगे। तो आप देख सकते हो थोड़ा सा थिक होने लगा है ये, और ये अच्छे से बन के लगभग तैयार हो गया। तो थोड़ा सा और इसको हम टाइट करेंगे और फ्लेम हमको लो ही रखनी है, नहीं तो ये जलने लगता है, नीचे से पकड़ने लगता है। तो इसलिए लो फ्लेम पे ही हम इसको अच्छे से पका लेते हैं। तो चलिए अब इसको हम निकाल लेते हैं, गैस कर देते हैं बंद और इसको नीचे निकाल के इसको हम थाली में निकाल लेंगे। तो थाली में फ्रेंड ये जल्दी ठंडा हो जाएगा। तो चलिए इसको ठंडा होने देते हैं और तब तक हम लेते हैं चाशनी। तो चाशनी हमको बनानी नहीं है फ्रेंड, ये चाशनी हमारी बनी रखी है, जो मैंने चमचम की मिठाई बनाई थी वही चाशनी है। तो चलिए आज इससे बना लेते हैं, तो चाशनी भी हमारी ख़त्म हो जाएगी और एक डिश भी तैयार हो जाएगी। तो इसको हम थोड़ा सा गर्म कर लेते हैं। और ये इसमें थोड़ा सा मैंने येलो कलर डाला था, अब इसमें थोड़ा ऑरेंज कलर डालेंगे तो ये कलर इसका अच्छा हो जाएगा। और आप कोई भी कलर इसमें मिला सकते हैं, किसी भी कलर मिला सक बना सकते हैं, मतलब अच्छा लगता है जो भी कलर आपको पसंद है। तो चलिए इधर गर्म होने देते हैं इसको। और इधर हम ये जो बना के मैंने रखा है सूजी का, ये इसको हम अच्छे से आटे की तरह बना के तैयार कर लेंगे, बिल्कुल सॉफ्ट ही बनाएंगे इसको डो। तो आप देख सकते हो अच्छा सा सॉफ्ट डो इसको तैयार हो गया, जैसे हम लोग पूड़ी उड़ी बनाते हैं उसी तरह से ये तैयार हो गया। तो इसकी लोइयाँ बना लेते हैं। तो बड़ा छोटा आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। तो हम लोइयाँ बना के और इसको मतलब जैसे पेड़ा वगैरह बनाते हैं उसी तरह से हम बना लेंगे इसको। तो फ्रेंड ये लोइयाँ बनके हमारी तैयार हो गई हैं। तो चलिए अब इसको हम बना लेते हैं। तो इस तरह से हम इसको सभी पेड़े टाइप के इसको बना लेंगे।
तो देखिए दूसरा भी बन के तैयार हो गया है और ये सभी मैंने बना के तैयार कर लिए हैं। तो चलिए अब इसको हम फ्राई करेंगे। तो इधर मैंने गैस पे कढ़ाई रख, पैन रखा था, उसमें ऑयल डाला है और चलिए ऑयल हमारा गर्म हो गया। अब इसको फ्राई करना शुरू कर देते हैं। तो इसको शुरू में आप हाई फ्लेम ही रखिएगा, नहीं तो ये थोड़ा सा चटकने लगता है। तो अच्छा सा हमको ये हाई फ्लेम उसके बाद लो कर देंगे और लो पे हम अच्छे से पका लेंगे इसको। तो चलिए अब इसको पलट देते हैं। देखिए कलर कितना अच्छा आ रहा है और देखने में बहुत ही अच्छा लगता है, खाने में भी उतना टेस्टी लगता है। कभी-कभी होता है ना कुछ खाने का मन करता है, घर में कुछ नहीं लाओ, क्या बनाएं क्या बनाएं, तो चलिए सूजी से ही बनाते हैं। तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है, आप ट्राई ज़रूर करना। और फ्रेंड जो भी चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को Subscribe कर लें और वीडियो को लाइक कर लें। तो देखिए कितना सॉफ्ट बना है एकदम से। तो चलिए अब इसको हम निकाल लेते हैं। तो कलर बहुत ही अच्छा आया फ्रेंड, देख सकते हैं आप। तो बहुत जल्दी बनने वाली मिठाई है, केवल तीन चीज़ों से ये बन जाती है। आपको सूजी लेना, दूध और चीनी, तीन चीज़ों से ही बन के तैयार हो जाती है। तो इधर देखिए चाशनी हमारी अच्छे से कलर आ गया और इसी में हम डाल देते हैं इसको। तो डाल के रखेंगे इसको कम से कम पंद्रह मिनट, पंद्रह से बीस मिनट के लिए हम डाल के रख देंगे इसको इसी तरह से। तो फ्रेंड इधर बीस मिनट हो चुके हैं। तो चलिए रसभरी अच्छे से तैयार हो गई है। तो आप देख सकते हो बहुत ही अच्छी बनी है। चलिए थोड़ा सा हम इसको पिस्ता से गार्निश करेंगे। तो सभी पे हम लगा सकते हैं और जो भी फ्रूट आपको पसंद है उससे इसको डेकोर कर सकते हैं। उसके बाद आप जो दूध से मलाई निकालते हैं उससे भी लगा के खा सकते हैं, तो बहुत ही टेस्टी लगती है। देखिए बहुत ही अच्छी रसभरी बनी है। तो चलिए इसको हम कट करके दिखाते हैं आपको। बहुत ही सॉफ्ट है, एकदम मुंह में जाते ही घुल जाएगी। तो फ्रेंड देख सकते हो। तो आप एंजॉय करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye friend, thanks for watching.